हेलो गाईस आप सभी का बाला की रसोई यूटूब चैनल पर स्वागत है आज की रेस्पी है आलू बैंगन की सबजी बनाना तो आईए श्टार्ट करते हैं आलू बैंगन की सबजी बनाना आलू बैंगन बनाने के लिए ये हमने आलू लिये हैं ये मैंने चार बड़े आलू लिये हैं इनको मैंने इस प्रकार से गोला कार में काटा है और ये दो बैंगन लिये हैं ये 500 ग्राम बैंगन है और इनको मैं बाद में कट करूंगी और ये मैंने दो बड़े टिमाटर लिय 2 चोप लिया और रिवेंन करें analystरroya भर ये 2 आज लिया है आ ये 7 रिवकश्य पंखकें से लिया और ये सब्छा ढद्र हसी चोप करले लिया है तोयो आये इसमया इसमया कर लेए और रिया लुड़ा कि अध्र की। जब तक हमारा उल्फा गरम होता है तब तक हम मसाली चैट कर लेते हैं अधा &दर आधा छमज हल्दी पौडर पर पर आधा छम लाल मिर्ची पौडर पर आधा चममच में गरम मसाला डालोंगे इसमें नमक स्वाद नूसभादे द्यूसार डालोंगे इसमें अब तरह में फ़ल्दल केव्डार जीरह, आरफें फल्स में जीर. जीरह जोड़ है, त現在 द़्मलाइन में लगशन , येए लगतरा सीचार्व मद्दल मुवच्छ कर्टाल की कईपड़ा एल सब्सक्राइए . प्याज को मैं अच्छे से भून लूँगी प्याज हमारे भून चुके हैं अब मैं इसमें ये टिमाटर और साथ ही ये मधाला कर दूंगी और इसमें अच्छे से भून लूँगी मैं अच्छे से भून चुका है अच्छे से भून चुका है अब मैं ये आलू लाल दूंगी इसमें अब आलू को मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी मसाले के अंदर और जब तक मेरे ये आलू भूनते हैं मसाले के अंदर तब तक मैं बैंगन को काट लेती हूँ मैंने इन बैंगन को पहले से ही दो रखा है कट चुके हैं बैंगन को मैंने काटने से पहले ही दो लिया था और अब मैं इसको कुकर में डाल दूंगी यह हमारे बैंगन मसाले में अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और अम मैं कुकर को बंद कर दूंगी मैं इसमें पानी बिलकुल भी नहीं डालूंगी कुकर में और इसे में एक सीटी लगाने तक गैस पी रहने दूंगी यह हमारे मुकर में एक सीटी आ चुकी है अब मैं शीटी को निकलने तक का इंपजार करेंगे और यह हमारे मुकर की मिशन निकल चुकी है हमारी सबजी अच्छे से बनकर तियार हो चुकी है और देखने में विवड़िया लग रही है सबजी अब मैं सबजी को एक बावुल में सब करूँगी हमारे मसालेदार आलू बेंगन बनकर तियार हो चुके हैं अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें शियर करें और सस्क्राइब करना ना भूलें धन्यवाद